हेलो एवरीवन, आज डेट है फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहां पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि सेंट लॉरेंस रिवर को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था समरकंद सिटी को लेकर के, तो समरकंद सिटी को अगर हम मैप में व्यू करें, उज्बेकिस्तान कंट्री की सेकेंड लार्जेस्ट सिटी है समरकंद सिटी और ये सिल्क रोड पर लोकेटेड है। सिल्क रोड जो एंशिएंट ट्रेड रूट जो चाइना को मेडिटेरियन वाले रीजन से कनेक्ट करता है। अभी कुछ टाइम पहले ही संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है उसकी यहाँ पर मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग को समरकंद डिक्लेरेशन के नाम से भी जानते हैं, जिसमें स्पेसिफिक फोकस किया गया कि संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के जो भी मेंबर कंट्रीज हैं उनके बीच के जो रिलेशन है वो काफ़ी बेहतरीन हो सकें। इसके अलावा टेररिज्म जो एक मेजर इशू है उसके ऊपर भी फोकस करने की बात की गई। तो ये समरकंद सिटी से रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाते हैं क्योंकि संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की यहाँ पर मीटिंग हुई और उसमें उस ऑर्गेनाइजेशन का इंडिया एक पार्ट है। ओके, तो जहाँ पर इंडिया जिस ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट होता है वो ऑर्गेनाइजेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसकी कहाँ कहाँ मीटिंग होती है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट रिजल्ट निकल करके आते हैं, वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। The Hindu को डिस्कस करने से पहले हम डिस्कस करेंगे Mentorship प्रोग्राम के बारे में। देखो 2023 की जो एस्पायरेंट प्रिपरेशन कर रहे हैं यूपीएससी के लिए, उनके लिए प्रोग्राम जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। इस Mentorship प्रोग्राम में हम फोकस करेंगे जो प्रीलिम्स स्पेसिफिक है उसके लिए। मतलब इसमें डेली बेसिस पर आपको टारगेट दिया जाएगा। टारगेट में आपका स्टैटिक पार्ट और करंट अफेयर्स पार्ट जो है वो कवर करवाया जाएगा। स्टैटिक पार्ट में आपकी एनसीईआरटी प्लस में अगर हम बात करें तो जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं उनको यहाँ पर कंप्लीट करवाया जाएगा। कंप्लीट करवाने का मतलब है कि डेली बेसिस पर आपको टारगेट दिया जाएगा कि आज आपको इतना कंप्लीट करना है और फिर इवनिंग में उसी टॉपिक से रिलेटेड जिसमें आपका स्टैटिक पार्ट भी होगा और करंट अफेयर पार्ट भी होगा, उसी टॉपिक से रिलेटेड एमसीक्यू जो है वो आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे। एमसीक्यू सॉल्व करने से आपकी जो एक्यूरेसी पावर जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होगी और जो हेल्प करेगी आपको यूपीएससी प्रीलिम्स 2023 में।
तो ये mentorship प्रोग्राम अगर आपको लगता है कि आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। 599 पर month इसके चार्जेज हैं। एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि ये प्रोग्राम जो है पहले फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला था, लेकिन अभी अब कुछ टाइम बाद में ही देखेंगे कि फाइव टू सिक्स डेज की हॉलीडे रहेगी दीपावली जो ओकेज़न है उसको लेकर के, जिसकी वजह से mentorship प्रोग्राम जो जिन भी बच्चों ने इसको ज्वाइन किया है उनकी जो फीस है वो नवंबर मंथ के लिए यहाँ पर काउंट होगी। तो इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, नवंबर मंथ के लिए आपकी काउंट हो जाएगी और फर्स्ट ऑफ नवंबर से ये जो प्रोग्राम है वो, वो स्टार्ट होने वाला है। तो जिन भी मेंबर्स को, जिन भी हमारे स्टूडेंट्स को लगता है कि हमारे लिए बेनिफिशियल रहेगा तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमारी website पर जाकर के विजिट कर सकते हैं, आप हमें मेल कर सकते हैं और मेल के थ्रू जो है वो अभी जो भी आपकी क्वेरीज हैं वो हम वहाँ पर आपको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट news है the Hindu के फ्रंट पेज पर, यहाँ देखिए, यहाँ पर देखो कि सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन डाली गई और उस पिटीशन में ये बोला गया कि प्रेजेंट टाइम में इलेक्टोरल बॉन्ड्स के थ्रू जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको जो मनी देने की या उनको जो सपोर्ट देने की एक तरीके से कोशिश की जाती है इंडिविजुअल बेसिस पर या किसी कंपनी के द्वारा, तो इसको लेकर के ये हमें पता होना चाहिए कि क्या ये ट्रांसपेरेंसी को फॉलो करता है कि नहीं करता है। अब इस पिटीशन में एक क्वेश्चन जब किया गया तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर गवर्नमेंट से पूछा कि क्या ट्रांसपेरेंसी फॉलो होती है कि नहीं होती इलेक्टोरल बॉन्ड्स में। तो यहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से एक तरीके से आंसर देने की कोशिश की गई है कि हाँ बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी यहाँ पर फॉलो की जाती है। ओके, अब सुप्रीम कोर्ट में देखो इसका डिस्कशन हुआ है। अभी सुप्रीम कोर्ट जो है वो डिसाइड करेगा कि इसके लिए कोई कमेटी बनाई जाए या फिर हायर बेंच जो है उसको लेकर के सुनवाई करे। तो यहाँ पर अगर हम बात करें इलेक्टोरल बॉन्ड्स की, तो इलेक्टोरल बॉन्ड्स जो है उसमें क्या होता है कि जो SBI, state bank of India जो है उस बैंक को यहाँ पर ऑथराइज कर रखा है कि आपके यहाँ से इलेक्टोरल बॉन्ड्स जो है वो रिलीज होंगे और एवरी ईयर जो है वो फोर मंथ को लेकर के यहाँ पर डिसाइड कर रखा है। और देखो अगर गवर्नमेंट चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट तो टाइम टू टाइम इसको लेकर के एक्सटेंड किया जा सकता है, इसको डिक्रीज किया जा सकता है इस टाइम पीरियड को। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो जनवरी, अप्रैल और इसके अलावा जुलाई और अक्टूबर, ये जो फोर मंथ हैं इनके जो टेन डेज होते हैं वहाँ पर अलाउ किया जाता है कोई भी पर्सन, कोई भी कंपनी अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ को यहाँ पर देना चाहती है अपना जो सपोर्ट है, फाइनेंशियल सपोर्ट, वो इस तरीके से यहाँ पर जो इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स है जो ओपन होते हैं टेन डेज़ के लिए उनको खरीद सकती है और फिफ्टीन डेज़ का यहाँ पर टाइम पीरियड होता है उस इलेक्ट्रोल बॉन्ड को जाकर के पॉलिटिकल पार्टीज़ को देना और पॉलिटिकल पार्टी जो है वो फिर से उस इलेक्ट्रोल बॉन्ड बॉन्ड्स को वापस दे करके इनकैश कर सकती है, मतलब उससे जो मनी है उसको इनकैश करवाया जा सकता है। तो इस तरीके से जो इलेक्ट्रोल बॉन्ड है वो काम करते हैं।
ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड है ना, इसी को लेकर के सबसे ज़्यादा इशू जो है वो क्रिएट हो रहा है। हमारा कोई भी एनी सिटीजन ऑफ इंडिया जो है वो इलेक्टोरल बॉन्ड जो है वो खरीद सकता है, किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ को सपोर्ट कर सकता है। वन थाउजेंड से वन थाउजेंड से वन करोड़ तक के जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स हैं वो खरीदे जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स होते हैं उनके ऊपर जो भी पर्सन अगर कोई सिटीजन इसको खरीदता है तो उसकी जो इंफॉर्मेशन जो होनी चाहिए वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं होती है। इसी के बेसिस पर ये बोला जाता है कि देखो कौन किस पार्टी को सपोर्ट कर रहा है, कौन कहाँ पर फंडिंग कर रहा है, ये पता ही नहीं चल पाता है। ओके, ये बेसिक रीजन है। दूसरा क्या है कि देखो ये भी एलिगेशन लगता है कि एसबीआई गवर्नमेंट बैंक है तो गवर्नमेंट जो है उनके पास में हमेशा उनके डोर ओपन है कि उनके ओपोनेंट्स मतलब ओपोजिशन वाली जो पार्टीज़ हैं उनको कौन यहाँ पर फंडिंग कर रहा है, इसका तो गवर्नमेंट ईजिली पता लगा सकती है। तो इसको लेकर के एक हाईली रिस्ट्रिक्टेड फॉर्मेशन होना चाहिए ताकि सबसे पहली बात तो जो फंडिंग की जा रही है किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ को, इसको लेकर के अवेयरनेस होनी चाहिए, बताया जाना चाहिए कि कौन किसको फंडिंग कर रहा है। और दूसरा, यहाँ पर जो गवर्नमेंट है वो इनके पास में इस तरीके की पावर ना हो कि वो एनक्रोच कर सके और ये सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो वहाँ पर निकाली जा सके। ओके, तो ये इशू है, इन सारे इश्यूज को लेकर के कि ट्रांसपेरेंसी मेंटेन नहीं की जा रही है, इन सारे इश्यूज को लेकर के ही जो है वो पिटीशन डाली गई थी। ओके, अब देखो हर कोई पॉलिटिकल पार्टीज ऐसा नहीं है कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज को आपने सपोर्ट कर दिया। सबसे पहले बात तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 जो है उसका 29 ए के अंडर जो पॉलिटिकल पार्टीज रजिस्टर्ड हैं उनको ही फंडिंग की जाती है। साथ ही साथ में उन पॉलिटिकल पार्टीज ने अभी जो लास्ट इलेक्शन हुए हों या चाहे स्टेट असेंबली के हुए हों या फिर लोकसभा के हुए हों, उसमें वन परसेंट से कम जो है उनको वोट ना मिले हों, मतलब वन परसेंट से ज़्यादा उनको वोट मिलने चाहिए तभी जा कर के जो फंडिंग है वो उनको मिल सकती है। तो एक क्राइटेरिया है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि देखो 2017 में जो हमारी गवर्नमेंट है उन्होंने फाइनेंस एक्ट के बेसिस पर ये क्लियर कर दिया था कि यूनियन गवर्नमेंट ने पॉलिटिकल पार्टीज़ को एग्जम्पशन दे दी थी कि आपको कौन डोनेशन दे रहा है, इसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको डिस्क्लोज करने की ज़रूरत नहीं है। मतलब सीधी सी बात यह है कि जो वोटर्स जो किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ को सपोर्ट कर रहे हैं उनको ये नहीं पता चल पाएगा कि कौन इंडिविजुअल लेवल पर, कौन कंपनी, कौन ऑर्गेनाइजेशन जो है वो उनकी पार्टीज़ को सपोर्ट कर रही है। और देखो हमारे यहाँ पर इंडिया में रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है और हमारे यहाँ पर जो वोट है वो उस पर्सन को उस पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड होने पर भी दिए जाते हैं। तो पता होना चाहिए हमारे वोटर्स को कि कौन हमें रिप्रेजेंट करेगा, मतलब कौन फंडिंग कर रहा है, इस किस फंडिंग के थ्रू जो है वो कौन पर्सन हमारे सामने आएगा। इन सारी बेसिक जो इन्फॉर्मेशन है वो पता होना चाहिए हमारे वोटर्स को। देखो इसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने भी एक इम्पोर्टेंट बात बोली और सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि राइट टू नो जो है वो आर्टिकल 19 के अंडर जो हमें फ्रीडम ऑफ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो मिली हुई है उसी का ही एक इंटीग्रल पार्ट है। तो अगर कोई पर्सन जो है वो कोई नॉलेज लेना चाहता है, कोई बेसिक इन्फॉर्मेशन जानना चाहता है, तो उसकी ये राइट है और ये उसको दिया जाना चाहिए। ओके, और देखो अगर इस तरीके से प्रोसीजर फॉलो होता है, ट्रांसपेरेंसी मेंटेन होती है, जो हमारी डेमोक्रेसी जो है वो और अच्छे से हम उसको एस्टेब्लिश कर पाएंगे। तो डेमोक्रेसी को, अकाउंटेबिलिटी को, ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन करने के लिए ये सारी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो रिवील होनी चाहिए और जो भी बेसिक एक प्रोसीजर है उसमें एक इस तरीके का प्रोसीजर होना चाहिए कि जो वोटर्स हैं उनको सारी की सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो मिल सके। तो ये हमने डिस्कस किया इलेक्टोरल बॉन्ड से लेकर के जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यहाँ पर जो इमेज आपको शो हो रही है ये दीपावली ओकेजन की है कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर को दीपावली सेलिब्रेट की जाएगी, उसी के बारे में यहाँ पर बता रखा है। यहाँ पर जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो हिमाचल प्रदेश स्टेट को लेकर के है। देखो इलेक्शन कमीशन ने हिमाचल प्रदेश में जो इलेक्शन होंगे उसको लेकर के ट्वेल्थ ऑफ नवंबर डेट डिक्लेयर कर दी है, एट्थ ऑफ दिसंबर को काउंटिंग होगी। अब यहाँ पर गुजरात में भी इलेक्शन होने वाले थे तो उसकी जो डेट है वो डिक्लेयर नहीं की है इलेक्शन कमीशन ने, मतलब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, इसके अलावा अगर हम बात कर ले तो पार्लियामेंट के जो इलेक्शन है उनकी डेट डिक्लेयर करता है इलेक्शन कमीशन। ओके, तो यहाँ पर जो हमारा इलेक्शन कमीशन है उन्होंने 2017 में जो प्रोसीजर फॉलो किया था उसी को अब यहाँ पर रेगुलर किया है, तब भी गुजरात की जो डेट है वो साथ में डिक्लेयर नहीं की थी। तो यहाँ पर क्वेश्चन किया गया कि क्यों नहीं की गई, तो उन्होंने बोला कि दोनों असेंबली के बीच में जो उनका टाइम पीरियड है एंडिंग का उसमें अभी टाइम बचा हुआ है, तो कुछ टाइम के बाद में डिक्लेयर किया जाएगा गुजरात के लिए। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन किया गया है कि अभी कुछ टाइम पहले कुछ लेजिस्लेटिव असेंबलीज में इलेक्शन थे, तब तो दोनों स्टेट में दोनों स्टेट में जो उनकी एंडिंग टर्म थी उसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस था, लेकिन फिर भी उनकी जो डेट है वो साथ में डिक्लेयर कर दी गई थी। ओके, तो यहाँ पर जो हिमाचल प्रदेश स्टेट है उसके लिए तो ये भी बोला गया है कि देखो विंटर सीजन जब होता है तो यहाँ पर स्नोफॉल देखने को मिलता है, जिसकी वजह से इलेक्शन जो है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होंगे। तो इसीलिए टाइम से पहले जो है, मतलब एक तरीके से जो अर्लियर टाइम है विंटर सीजन का, उसी में ये जो इलेक्शन है वो कंडक्ट करवाए जा रहे हैं। ये जो आर्टिकल है देखो ये डीयू के असिस्टेंट प्रोफेसर, इनको अरेस्ट किया गया था और इनके ऊपर एलिगेशन लगे थे कि इन्होंने अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट जो है उसके अंडर इनके ऊपर केस लगा था और उनके ऊपर ये एलिगेशन लगे थे कि इन्होंने यहाँ पर अगर हम बात करें communist party of India Maoist जो बैन है इंडिया में, उनको एक तरीके से सपोर्ट कर रहे थे, उनके आइडियोलॉजी को प्रमोट करने का काम कर रहे थे। इनके साथ में कुछ अदर पर्सन जो है उनको भी अरेस्ट किया गया था, जिनमें से एक पर्सन जो है पांडु नरोते, उनकी तो ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त को डेथ हो गई स्वाइन फ्लू की वजह से।
अब ये जो जजमेंट है इसमें बोला गया है कि जो भी उनको कन्विक्शन मिली थी, the judgment held the session court order of conviction null and void and set is it aside in the absence of valid sanction under the UAPA Act. अब इसको लेकर के बहुत सारे लोगों ने एक तरीके से प्रोटेस्ट किया और ये बोला जा रहा है कि यूएपीए एक्ट जो है उसका काफ़ी ज़्यादा गलत तरीके से यूज किया जा रहा है, तो इसको चेंज करने या इसमें अमेंडमेंट करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ पर पैडी कल्टीवेशन को लेकर के बोला गया है कि अनटाइमली जो रेन है उसकी वजह से जो पैडी फार्मर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिला है। यहाँ पर एग्जाम्पल भी दे रखा है आ, कि सोनीपत के एक विलेज का यहाँ पर एग्जाम्पल दे रखा है कि पहले जितना पैडी कल्टीवेशन होता था, अगर इस साल अगर हम कंपैरिजन करें तो उसमें काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज देखने को मिला है। क्योंकि अगर हम बात करें तो जो रेन है, जिस टाइम रेन होनी चाहिए थी उस टाइम रेन नहीं हो पाई, लेकिन उसके बाद का जो टाइम है वो इफेक्ट हुआ है जब रेन नहीं होनी चाहिए थी। देखो इस आर्टिकल में अगर हम बात करें तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो है वो आप इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो क्लाइमेट चेंज की वजह से। क्लाइमेट चेंज होने की वजह से आईपीसीसी की जो सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट जो है उसमें भी ये बोला गया था कि टाइम के साथ में जो अनरिलायबल टाइम पर जो वेदर इवेंट्स होंगे उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। जो भी हमारे सीजन है इंपॉर्टेंट, जैसे कि समर सीजन है, विंटर सीजन है, रेनी सीजन है, वो टाइम के साथ में एक्सटेंड हो रहे हैं, उनका जो ओरिजिनल टाइम पीरियड है उसको रिप्लेस करके वो नेक्स्ट टाइम तक यहाँ पर अकर हो रहे हैं। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर, यहाँ देखिए पेज नंबर सिक्स साउथ पेज पर। देखो यहाँ पर कुछ टाइम पहले गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन रिलीज़ किया था कि हमारे इंडिया के जो भी नेशनल पार्क हैं, जो भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, जो भी इम्पोर्टेंट एरियाज़ हैं, उन सभी को प्रोटेक्ट करने के लिए हमें क्या करना होगा। हमें ये बात करनी होगी कि जो भी हमारे प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं, मान लो ये हमारा क्या है, एक नेशनल पार्क है, तो इसके अराउंड जो है वन किलोमीटर एरिया को हम क्या क्लियर करेंगे, इको सेंसिटिव जोन जो है, ताकि यहाँ पर जो भी वाइल्ड लाइफ रहता है उसको और ज़्यादा प्रोटेक्शन इस एरिया में भी देखने को मिले। अब यहाँ पर केरला जो है उन्होंने अपनी बात बोली है और इसको लेकर के पहले भी केरला जो है, इसके अलावा अदर स्टेट जो है, उन्होंने अपनी बात बोली थी कि यहाँ पर वेस्टर्न घाट वाले रीजन को आप सिक्योर करने की कोशिश कर रहे हो और इको सेंसिटिव जोन जो है वो भी आपने डिक्लेयर कर दिया है। लेकिन इश्यू क्या है कि अगर हम 2011 सेंसस की बात करें तो पूरे इंडिया से अगर हम कंपैरिजन करें तो केरला की जो डेंसिटी है, पॉपुलेशन डेंसिटी, वो डबल है इंडिया से। पॉपुलेशन डेंसिटी आप समझ रहे हो ना कि एक किलोमीटर में जितने लोग रहते हैं उनको बोलते हैं पॉपुलेशन डेंसिटी। तो केरला में मान लो, एग्जाम्पल के थ्रू हम यहाँ पर समझे, मान लो इंडिया में एक किलोमीटर में रहते हैं फिफ्टी लोग, तो केरला में कहाँ रहेंगे, एक किलोमीटर में हंड्रेड लोग, डबल है यहाँ का पॉपुलेशन डेंसिटी। तो केरला ने यहाँ पर इंपॉर्टेंट अपनी बात रखी है कि देखो पहली बात तो केरला में जो भी प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, national park, wild life sanctuaries, ये काफ़ी ज़्यादा है कंपैरिजन टू अदर स्टेट। दूसरा, यहाँ पर पॉपुलेशन डेंसिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर वन किलोमीटर इको सेंसिटिव जोन जो है वो डिक्लेयर किया जाता है हर प्रोटेक्टेड एरिया के पास में, तो इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा लोगों का यहाँ पर जो है वो डिस्प्लेसमेंट देखने को मिलेगा। काफ़ी लोग जो है वो यहाँ से हट करके दूसरी जगह पर जाएंगे। तो जो एरिया जहाँ पर पहले मान लो हंड्रेड लोग रह रहे थे, अब यहाँ से हंड्रेड लोग डिस्प्लेस हुए तो ये भी कहीं जा कर के रहेंगे, मतलब अदर एरियाज़ में जो डेंसिटी है वो और ज़्यादा इंक्रीज होगी और इसकी वजह से केरला जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, जो भी अदर इश्यूज हैं, उनको यहीं पर सॉल्व करने की ज़रूरत है। और केरला की बात यह है कि इस तरीके के इश्यूज को स्टेट टू स्टेट जो है इनको टैकल किया जाए। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर, और यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है, देखो इस आर्टिकल में बताया गया है कि इंडिया की जो अपेक्स ड्रग रेगुलेटर है the central drugs standard control organisation, उन्होंने Haryana based Maiden pharmaceuticals company जो है उसकी मैन्युफैक्चरिंग, मतलब जो मेडिसिनल ड्रग्स जो वो बना रहे थे उसको एक तरीके से बैन कर दिया है, उसके ऊपर रोक लगा दी है। अभी क्या देखने को मिला कि गाम्बिया जो कंट्री है वेस्टर्न अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, वहाँ पर हमारे इंडिया से इस फार्मास्यूटिकल कंपनी से कुछ कफ सिरप गई और इसकी वजह से वहाँ पर कुछ बच्चों की 66 जो चिल्ड्रन हैं उनकी डेथ देखने को मिली। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इस चीज़ को लेकर के यहाँ पर मार्क किया है कि जो भी यहाँ पर कर्फ, कफ, कफ सिरप थे उसमें डाई इथाइलिन ग्लाइकोल और इथाइलिन ग्लाइकोल जो है, जो kidney failure, acute kidney failure का एक रीज़न बनते हैं, उनकी, उनकी यहाँ पर कंसंट्रेशन जो है उनमें देखने को मिला, जिसकी वजह से इनको बैन किया जाए क्योंकि इसकी वजह से जो किडनी है वो इफेक्ट होता है। अब देखो इस आर्टिकल में बताया गया है कि 2020 में हमारे इंडिया में जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश जो है वहाँ पर भी आ, जो कफ सिरप है वो बनाई गई थी Himachal Pradesh based digital vision, उसकी वजह से जम्मू कश्मीर में जो है जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में थर्टीन चिल्ड्रन की चिल्ड्रन की डेथ हो गई थी। और उसमें भी टेस्ट के थ्रू ये देखा गया था कि डीईजी डाई इथाइलिन ग्लाइकोल जो है उसमें प्रेजेंट था। अब यहाँ पर इशू ये है कि वर्ल्ड लेवल पर देखो, वो तो इंडिया लेवल पर हुआ, सीरियस इशू है, वैसे हेल्थ का प्रॉब्लम है, इस तरीके की जो भी फार्मास्यूटिकल कंपनी है उसको लेकर के एक स्ट्रिक्ट रेगुलेटर जो है वो यहाँ पर होना चाहिए, ताकि जो भी एक बेसिक डिस्कशन जो है वो हो सके और इस तरीके इस तरीके के जो इशू हैं वो दोबारा से ना देखने को मिले।
अब इस आर्टिकल में बताया गया है कि देखो हमारे इंडिया से वैक्सीन बनी कोविड के टाइम में और पूरे वर्ल्ड में हमने उसको स्प्रेड भी किया है, अलग-अलग कंट्रीज़ को हमने फ्रीली अवेलेबल भी करवाया है। तो अगर इंडिया से इस तरीके की मेडिसिनल जो है वो उसमें इश्यू देखने को मिलेगा तो जो भी हमारे इस तरीके की प्रोडक्ट हैं उनके ऊपर रिलाई जो है वो कम होगा पूरे वर्ल्ड का। तो हमें फोकस करना है कि हमारी इस तरीके की एडल्ट्री जो है वो ना देखने को मिले, क्योंकि इसकी वजह से इंडिया की जो पावर है, इंडिया का जो रोल है वो काफ़ी ज़्यादा डिमिनिश होता है, जो इंडिया ने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम में। ओके, तो स्ट्रिक्ट रेगुलेशन होना चाहिए ताकि इस तरीके का जो इशू है वो दोबारा से देखने को ना मिले। यहाँ पर जो आर्टिकल है, इस आर्टिकल में बताया गया है कि नासा जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके साइंटिस्ट ने अभी एक जो है इम्पोर्टेंट वर्क किया कि देखो एस्टेरॉयड जो है, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि एस्टेरॉयड क्या होते हैं। एस्टेरॉयड जो हैं वो स्मॉल एयरलेस रॉकी वर्ल्ड जो होते हैं और जो सन के चारों तरफ घूमते रहते हैं। जैसे कि प्लेनेट, जो एट प्लेनेट है वो सन के चारों तरफ जो घूमते हैं, इसी तरीके से एस्टेरॉयड जो हैं वो भी घूमते रहते हैं। ये रॉकी स्मॉल प्लैनेट्स के नाम से भी आप इनको जान सकते हो, मतलब बहुत ही छोटे होते हैं साइज में, लेकिन अगर ये अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर करें तो अर्थ पर जो है वो काफ़ी ज़्यादा नुकसान क्रिएट कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर जो नासा है उनका spacecraft DART double asteroid redirection test जो है उन्होंने एक एम लिया था कि 160 मीटर वाइड एस्टेरॉयड डाइमोर्फोस जो है, जो एक लार्जर एस्टेरॉयड डिडीमोस उसके चारों तरफ घूम रहा है। मतलब आप इस तरीके से समझिए कि देखो डिडीमोस जो है वो तो सन के चारों तरफ घूम रहा है और ये जो डाइमोर्फस जो है, मान लो ये एस्टेरॉयड है, ये सन के चारों तरफ घूम रहा है और यहाँ पर जो है ये है डिडीमोस जो है वो सन के चारों तरफ, डाइमोर्फोस जो है वो इस एस्टेरॉयड के चारों तरफ घूम रहा है। तो इसकी वजह से नासा जो है उनको, वैसे तो नासा को पता है कि ये जो प्रेजेंट टाइम में जो ये एस्टेरॉयड है इस काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है इसकी अर्थ से 11.2 मिलियन किलोमीटर। ना तो ये कभी अर्थ के ज़्यादा पास आएगा ना अर्थ को इफेक्ट करेगा। और यहाँ पर बताया गया है since neither body would have come closer that about 6.4 million kilometre of the earth in their life time, मतलब अब तक जो है वो 6.4 मिलियन किलोमीटर से ज़्यादा नज़दीक नहीं आ पाए हैं ये एस्टेरॉयड डिडीमोस और डिमोर्फोस जो है वो अर्थ के। ओके, तो यहाँ पर बताया गया है कि मतलब इसकी वजह से वैसे अर्थ को कोई नुकसान नहीं था, लेकिन जो नासा है वो इसके ऊपर फोकस करना चाहता है कि पहले भी इस तरीके के एस्टेरॉयड की वजह से इशू देखने को मिले हैं, तो आने वाले टाइम में भी इस तरीके के इशू जो हैं इंक्रीज़ हो सकते हैं। तो क्यों ना एक टेक्नोलॉजी जो है वो इम्प्लीमेंट की जाए और इन ये जो काफ़ी दूर है एस्टेरॉयड इनके ऊपर फोकस करके इस टेक्नोलॉजी को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जाए और पता लगाया जा सके कि क्या हम एस्टेरॉयड की जो डायरेक्शन है उसको चेंज कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ टाइम के लिए फोकस किया गया और इसमें बताया गया है कि पहले ये जो एस्टेरॉयड जो है वो अपने ऑर्बिट में मतलब डिडीमोस के अराउंड 11 आवर 55 मिनट ले रहा था और अभी 32 मिनट का जो है इसमें अल्ट्रेशन देखने को मिला है। अभी 11 आवर 23 मिनट जो है ये ले रहा है अपने मेन एस्टेरॉयड के चारों तरफ अपना सर्किल कंप्लीट करने के लिए। लेकिन इस आर्टिकल में बताया गया है कि देखो ऐसा सिर्फ नासा ही नहीं कर रहा है, चाइना ने भी ऐसा किया है। चाइना जो है वो भी यहाँ पर फोकस कर रहा है कि इस तरीके के जो इशू हैं वो देखने को ना मिल सके। ओके, तो इस आर्टिकल में बोला गया है कि देखो हर एस्टेरॉइड की जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी अलग होती है, तो इस तरीके की जो टेक्निक है उसको आप एक यूनिक लेवल पर डेवलप नहीं कर सकते हो कि एक टेक्निक आपने डेवलप की और सभी एस्टेरॉइड को आप टैकल करने लग गई। आपको एस्टेरॉइड से रिलेटेड हर बेसिक जानकारी, बेसिक इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, तभी जाकर के आप उसको इम्प्लीमेंट करोगे। ओके, तो यहाँ पर बताया गया है कि चिक्स चिक्सलूब क्रेटर जो है उसका इम्पैक्ट देखने को मिलता है कि 10 किलोमीटर वाइज वाइड लार्ज एस्टेरॉइड जो है वो 66 मिलियन ईयर अगो हमारी पृथ्वी के ऊपर गिरा था और 75% of planet plant and animal life जो है उसको वाइप्ड आउट कर दिया था। ओके, तो यहाँ पर ये बोला गया है कि 100 मीटर वाइड मतलब सिर्फ 100 मीटर वाइड जो है एस्टेरॉइड अगर वो भी अर्थ के ऊपर आ जाए तो चेन्नई जो सिटी है उस साइज के सिटीज़ को एकदम से ख़त्म कर दे। तो ये जो एस्टेरॉइड है इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलते हैं। वैसे कुछ स्पेकुलेशन भी की गई है कि आने वाले टाइम में कुछ एस्टेरॉइड जो हैं वो अर्थ से टकरा सकते हैं। इन्हीं को, यही तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है ना कि इशू होने से पहले ही डिटेक्ट कर लिया गया कि ये इशू हो सकते हैं और उनको सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो हमारी साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने वर्क करना भी स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पर जो आर्टिकल है, इस आर्टिकल में बताया गया है कि देखो हमारी जो गवर्नमेंट है प्रेजेंट टाइम में वो फोकस कर रही है कि सेल्फ रिलायंट इंडिया जो है वो डेवलप हो सके। जैसे कि फोकस किया जा रहा है मिलिट्री टेक्नोलॉजी को लेकर के, सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को लेकर के, साइंस बेस्ड बिजनेस जो है इन सभी को इंक्रीज करने के लिए हमारी गवर्नमेंट काम कर रही है। लेकिन इस आर्टिकल में बताया गया है कि इन सारे प्रोजेक्ट्स को अगर हमें इंडिया लेवल पर ही इम्प्लीमेंट करना है तो हमें फंडिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होने वाली है और फंडिंग अवेलेबल होगा तभी जाकर के ये सारे ड्रीम जो है वो हमारी कंट्री कंप्लीट कर पाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है, देखो यहाँ देखिए, आज है फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर और फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर को international day of rural women जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। तो इस आर्टिकल में बताया गया है कि देखो लाइव स्टॉक जो सेक्टर है, मतलब एनिमल रियरिंग जो सेक्टर है जहाँ पर जानवरों को पाला पोसा जाता है जिस सेक्टर में, तो ये हमारे इंडिया का जो रूरल इकोनॉमी है उसमें काफ़ी ज़्यादा इसका जो कंपोनेंट्स है, इसका जो पार्ट है वो इंक्रीज हो रहा है। अगर हम बात करें तो नेशनल इनकम में जो है वो accounting for 5% of national income and 28% of agriculture GDP in 2018-19. In the last six year जो ये एनिमल रियरिंग सेक्टर जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है 7.9 परसेंट। मतलब यहाँ पर ये बताया गया है कि क्रॉप सेक्टर जो है उसमें ज़्यादा इंक्रीज देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन एनिमल रियरिंग सेक्टर जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है। ओके, और इसमें बताया गया है कि नेशनल इनकम एग्रीकल्चर जीडीपी वाला जो रीजन है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है एनिमल सेक्टर। तो हमारी जो स्टडीज़ हैं उसमें बताया गया है कि रूरल एरियाज़ में जो वीमेन है वो काफ़ी ज़्यादा उनका इंक्लूजन होता है एनिमल रियरिंग में। तो हमें कोशिश की जानी चाहिए कि जो एनिमल रियरिंग सेक्टर है उसमें रिकॉग्निशन मिले जो हमारी वीमेन है उनको, और उनका जो भी वर्क है उसके बारे में पता लगाया जा सके, उसके अकॉर्डिंग जो हमारी पॉलिसी है वो इम्प्लीमेंट हो सके। तो रूरल एरियाज़ में 72 परसेंट 72 परसेंट रूरल एरियाज़ में जो वीमेन है वो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होती हैं, लेकिन इसके साथ में डेयरी कोऑपरेटिव जो सेक्टर है उसमें भी उनका पार्टिसिपेशन देखने को मिलता है और मिल्क मार्केटिंग जो है उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। इसमें बताया गया है कि डेयरी कोऑपरेटिव्स में 2015-16 में जहां पर 5 मिलियन वीमेन जो है मेंबर्स थी वो अब 5.4 मिलियन तक हो गई हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज देखने को मिल रहा है। यहाँ पर एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है कि कितना टाइम जो है एक वीमेन अपनी डेली लाइफ का वो एनिमल रियरिंग में यहाँ पर एक तरीके से इनपुट देती है। यहाँ पर इस एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पर बताया हुआ है। तो इस आर्टिकल में बताया गया है कि प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम ये है कि अभी प्रेजेंट टाइम में animal rearing sector, agriculture sector, इसमें जो एक रिकॉग्निशन मिलना चाहिए वीमेन को वो नहीं मिल पाया है। हालांकि उनका पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो रिकॉग्निशन होना चाहिए वो उनको नहीं मिल पाया है। तो यहाँ पर हमें फोकस क्या करना होगा कि जो भी हमारे नेक्स्ट डाटा हो उसमें फोकस किया जाए कि एनिमल एनिमल रियरिंग सेक्टर में वीमेन का पार्टिसिपेशन कितना है, और जो वीमेन का पार्टिसिपेशन है फिर उसी के अकॉर्डिंग जो है वो हमारी पॉलिसीज़ होनी चाहिए ताकि वीमेन जो है उसको रिकॉग्निशन मिले। एक तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा उनका पार्टिसिपेशन होगा तो अदर अदर लेवल पर उनका इंक्लूजन होगा, कोऑपरेटिव सेक्टर में वीमेन जो है वो आगे आएंगी और उनको लेकर के फिर जो पॉलिसीज़ हैं, जो हमारी क्रेडिट स्कीम्स हैं, वो सभी उन्हीं के अकॉर्डिंग फिर आएंगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर, यहाँ देखिए पेज नंबर 14 पर, और यहाँ पर बताया गया है ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में कि इंडिया की जो रैंक है वो 121 कंट्रीज़ में इंडिया की रैंक आई है 107। यहाँ पर अगर हम बात करें तो इंडिया, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान जो कंट्री है उनसे भी नीचे इंडिया की रैंक आई है, सिर्फ अफगानिस्तान को छेड़ कर छोड़ करके साउथ एशिया वाले रीजन में। तो यहाँ पर देखो Rwanda, Nigeria, Ethiopia, Republic of Congo, Sudan, ये कंट्रीज़ जो हैं वो भी इंडिया से काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। 29.1 जो है वो इंडिया का स्कोर रहा है 2022 के लिए। ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है इसकी अगर हम बात करें तो फोर इंडिकेटर पर ये काम करता है। फोर इंडिकेटर में आते हैं under nourishment, child stunting, child wasting और चाइल्ड मोर्टेलिटी। मतलब इनके बेसिस पर ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है वो रिलीज़ की जाती है। अगर हम सबसे पहले बात करें तो 2006 में सबसे पहले ग्लोबल हंगर इंडेक्स को रिलीज़ किया गया था। कौन से ऑर्गेनाइजेशन इसको रिलीज़ करते हैं ये आप कमेंट बॉक्स में बताओगे। ये जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है इसका ये मेन रीजन ये है, मेन टूल के रूप में इसको यूज़ किया जाता है कि ग्लोबल लेवल पर, रीजनल लेवल पर और नेशनल लेवल पर जो हंगर है उसको मेज़र करना, उसको ट्रैक करने में ये जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है वो एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। देखो हमारे इंडिया का जो अदर अदर पॉइंट जो है उसमें कुछ में डिक्रीज देखने को मिला, कुछ में इंक्रीज देखने को मिला। हाँ, जीरो से हंड्रेड पॉइंट तक ये जो सारे चार जो इंडिकेटर हमने डिस्कस किए ना कि इनके बेसिस पर डाटा इकट्ठे किए जाते हैं, जीरो से हंड्रेड का जो एक रेडियस है उसके ऊपर फोकस किया जाता है। जीरो मतलब सबसे बेस्ट और हंड्रेड मतलब वर्स्ट, ओके। और अलग अलग कैटेगरीज में भी यहाँ पर डिवाइड किया गया है। अब ये जो फोर इंडिकेटर हमने डिस्कस किए कि इनके बेसिस पर ग्लोबल हंगर इंडेक्स को पब्लिश किया जाता है, तो इन फोर इंडिकेटर्स की अगर हम बात करें under nourishment, child stunting, child wasting और चाइल्ड मोर्टेलिटी, तो इनको लेकर के जो ऑर्गेनाइजेशन ग्लोबल हंगर इंडेक्स को रिलीज करते हैं वो अलग अलग लेवल पर ये सारे डाटा जो हैं वो इकट्ठे करते हैं। जैसे कि अंडर नरिशमेंट के डाटा जो हैं वो F A O food and agriculture organisation से लिए जाते हैं। चाइल्ड मोर्टेलिटी की अगर हम बात करें तो U N inter agency group child mortality, U N inter agency group for child mortality estimation जो है इससे ये डाटा लिए जाते हैं। और चाइल्ड स्टंटिंग और चाइल्ड वेस्टिंग जो है इसके डाटा यूनिसेफ, डब्ल्यू एच ओ और वर्ल्ड बैंक से लिए जाते हैं। ओके, तो ये ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है वो इम्पोर्टेंट हो जाती है। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि हमारे इंडिया, हमारे गवर्नमेंट जो है उन्होंने कौन-कौन से प्रोग्राम लॉन्च कर रखे हैं ताकि हम हंगर को एक तरीके से क्या कर सकें, काउंटर कर सकें। तो देखो एफ एस एस सी आई जो है हमारे इंडिया में, उन्होंने eat India program, eat right India programme, eat right India programme जो है वो लॉन्च कर रखा है। इसके अलावा हमारे जो गवर्नमेंट है उन्होंने मिनिस्ट्री जो है उन्होंने पोषण अभियान लॉन्च किया 2018 में। इसके अलावा अगर हम देखें तो देखो फूड फोर्टिफिकेशन जो है उसके ऊपर गवर्नमेंट फोकस कर रही है। फूड फोर्टिफिकेशन का मतलब क्या होता है, जो भी हमारा स्टेपल फूड है उस फूड में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो इंक्लूड किए जाते हैं और फिर उनको प्रोवाइड किया जाता है हमारी पॉपुलेशन को। साथ ही साथ में अगर हम बात करें तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 जो है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 तो है, इसके तहत भी रूरल और अर्बन एरियाज़ में जो फूड ग्रेन्स है वो प्रोवाइड करने की गवर्नमेंट कोशिश कर रही है। तो ये सारे प्रोग्राम जो हैं वो गवर्नमेंट के इनिशिएटिव हैं जिससे गवर्नमेंट जो है वो हंगर को ख़त्म कर सके और एक बेस्ट ईटिंग हैबिट जो है वो हमारे जो भी पॉपुलेशन है उनमें डेवलप कर सके, साथ ही साथ में उनको न्यूट्रिशन लेवल जो है वो अवेलेबल करवा सके ताकि उसमें इस तरीके के इशू देखने को ना मिले। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देखो यहाँ देखिए बिजनेस पेज पर, और यहाँ पर इंडिया और यूके के बीच में जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है उसके बारे में बोला गया है कि दिवाली तक ये कंप्लीट होने वाला था लेकिन अभी नहीं हो पाएगा, टाइम लगेगा इसमें। तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता क्या है? देखो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है एक ट्रीटी होती है, एक एग्रीमेंट होता है जिसमें इंटरनेशनल लॉ के अकॉर्डिंग जो है कुछ रूल्स को फॉलो किया जाता है ताकि फ्री ट्रेड को फॉलो किया जा सके, उसको रेगुलेट किया जा सके। दो प्रकार का हो सकता है, बाइलेटरल और मल्टीलेटरल। तो बाइलेटरल में दो कंट्रीज़ के बीच में रिलेशन होते हैं और मल्टीलेटरल में दो से ज़्यादा जो कंट्रीज़ हैं उनके बीच में और जो एग्रीमेंट है वो साइन होता है। इसमें क्या किया जाता है कि मान लो दो कंट्रीज़ के बीच में बाइलेटरल लेवल पर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो रहा है तो इसमें क्या होगा कि दोनों दोनों कंट्री जो हैं वो अपने इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट को लेकर के जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन है उनको ईजी वे में एस्टेब्लिश करने की कोशिश करेंगी। नेक्स्ट यहाँ पर स्पोर्ट्स से रिलेटेड एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, रुद्रांश रुद्रांश जो है उन्होंने वर्ल्ड चैंपियनशिप में जो मिस इजिप्ट जो है कंट्री उसकी कैपिटल कायरो में ऑर्गेनाइज हो रही है और वहाँ पर उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। और साथ ही साथ में 2024 में जो पेरिस ओलंपिक गेम होने वाले हैं उनके लिए भी उनको कोटा मिला है। तो यहाँ पर बताया गया है कि इससे पहले वर्ल्ड चैंपियनशिप जो है उनमें उसमें अभिनव बिंद्रा जो है उन्होंने यहाँ पर गोल्ड मेडल जीता था 2006 में। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो 2018 में सेम इसी तरीके से अंजुम अंजुम मौदगिल जो है उन्होंने भी वर्ल्ड चैंपियनशिप में सिल्वर जीत करके इस तरीके से टोक्यो ओलंपिक्स के लिए अपने आप को क्वालिफाई किया था। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ हमने डिस्कस की the Hindu newspaper की। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.